दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जियोनी की तरफ से लॉंच किये गया एक नए स्मार्टफोन के बारे में और माइक्रो मैक्स ने जब से इंडिया में फोन्स लॉंच किये भाई ये जितने भी पुराने चावल है भाई सब वापस से मार्केट में आने की जुगाड़ा में लग गए है चाहे लावा को देख लो चाहे जियोनी को देख लो अब भाई जियोनी की तरफ से इंडिया में एक और नया स्मार्टफोन लॉंच किया गया है जियोनी मैक्स प्रो थोड़े दिन पहले जियोनी मैक्स लाँच किया था अब उसका प्रो वैरेंट आया है जियोनी मैक्स प्रो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी फोन से रिलेटेट सारी चीज़ों के बारे में क्या-क्या स्पैसिफिक्शन दिये गए हैं क्या कुछ फीचर्स मिलत कर दोगे फटावट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं मेरा नाम है यश और प्रोटेक विलेज चैनल में आपका स्वागत है स्टार्ट करते भाई बाचीत को और सबसे पहले बात करते हैं हमेशा की तरह फोन के बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन के बारे में बिल्ड क्वालिटी से आप क्या एक्सपेट करते हो भाई प्राइस पॉइंट इस फोन का जो रखा गया है उस हिसाब से प्लास्टिक बिल्ड ही मिलना है प्लास्टिक बिल्ड ही दी गई है प्लास्टिक का बैक है प्लास्टिक की फ्रेम है फ्रेंड में आपको ग्लास प्रोडिक्शन मिलता है यह चीज नहीं बताई गई है build quality यहाँ पर आपको ठीक ठाक मिल जाती है और design की अगर बात करें तो वही टॉप left में आपको square shape में camera setup मिलता है जहाँ पर दो cameras की housing है साथी में पीछे जीओनी की branding मिल जाती है front में अगर बात करें तो water drop notch के साथ में आता है हलकी सी यहाँ पर आपको chin मिलती है ठीक ठाक size की chin है वैसे भाई दिखने में phone अच्छा लग रहा है और build quality भी यहाँ पर आपको ठीक ठाक मिल जाती है black color में मिलता है, blue color में मिलता है, red color में मिलता है तीन colors में phone launch किया गया है तो भाई build and design के मामले में तो ठीक ठाक phone है मतलब जादा शिकायात आप नहीं कर सकते हो जिस price point पर आया है phone build and design अच्छी दी गई है डिस्पले के अगर बात करते हैं तो 6.52 inches का display दिस्पले दिया गया है HD plus resolution के साथ में आता है IPS LCD panel यहाँ पर आपको दिया गया है 19.5 S29 का आपको aspect ratio मिलता है 264 PPI के आसपास pixel density मिलती है 60 Hz का यहाँ पर आपको refresh rate मिलता है अब इस price point पर भाई आपको HD plus display ही मिलता है यहाँ पर भी HD plus display दिया गया है कोई दिक्कत नहीं है भाई display से भी display भी यहाँ पर price point के हिसाब से अच्छा दिया गया है आगे चल के बात करते हैं performance के बारे में क्योंकि सबसे बड़ा concern जो रहता है Gioni के phone के साथ में Lava के phone के साथ में कि यहाँ पर chipset कौन सा दिया गया है इस phone के अंदर आपको मिलता है Unisoc के तरफ से आने वाला SC9863A chipset यह chipset पहले भी आया है Lava के phones में भी हमको मिला है Gioni के phone में भी शायद यही वाला chipset दा अब chipset की अगर बात कर ले ना भाई तो 28 nanometer पर बना हुआ है अब मैं क्या बोलू भाई यहाँ पर 5 nanometer के chipset यहाँ पर launch अलरी हो चुके है यहाँ पर Gioni की तरफ से हमको 28 nanometer का chipset दिया गया है chipset में भाई यह company मात खा जाती है otherwise phone के specifications अभी तक तो अच्छे लग रहे है बस chipset जो है वो बहुत ज़्यादा outdated chipset दिया गया है performance आपको भाई बहुत ज़्यादा अच्छी यहाँ पर नहीं मिलने वाली है अगर raw performance की बात कर लें CPU performance की तो यहाँ पर आपको 1.6 GHz की peak clock speed मिलती है भाई octagon processor है 4 core A55 वाले 1.6 GHz पर और 4 core मिलते हैं आपको 1.2 GHz पर अब बताओ भाई CPU की performance आपको कैसी मिलने वाली है तो आपको ठीक ठाक performance मिल जाएगी day to day की performance तो आप अच्छे से निकाल लोगे gaming की अगर बात करते तो सोचना भी मत भाई कि यहाँ पर आपको gaming करनी है थोड़ी बोद देर सब्वे सरफर खेल लो candy crush खेल लो यह game खेल पाओगे लेकिन जो high end games है भाई वो games आप इसके अंदर नहीं खेल सकते हो IMG PowerVR GE83222 GPU यहाँ पर आपको दिया गया है जो की decent gaming performance दे सकता है अगर chipset अच्छा होता है इसके साथ में यहाँ पर जो CPU performance है और अगर GPU performance को साथ में देखा जाए तो आपको performance बहुत जाद अच्छी नहीं मिलने वाली है तो performance से expectation इस phone से आपको नहीं रखना है LPDDR 4 RAM यहाँ पर आपको मिलेगी EMMC 5.1 वाला storage मिलेगा अब यह जो phone है भाई performance के मामले में मेरे हिसाब से below average performance आपको देने माला है price point के हिसाब से आगे चलते हैं, cameras की बात करते है dual camera setup पीछे की तरफ दिया गया है 13 megapixel का primary camera है 2 megapixel का depth sensor दिया गया है ठीक camera setup है भाई, price point के हिसाब से ज़्यादा शिकायत आप नहीं कर सकते हो 1080 pixels में आप video record कर सकते हैं 30 fps पर, front camera की अगर बात करने तो front camera भी अच्छा दिया गया है 8 megapixel का, और 8 megapixel के selfie camera से आप 1080 pixels में video record कर सकते हैं 30 fps पर तो भाई, camera setup मेरे हिसाब से price point को देखते हुए अच्छा दिया गया है camera से भी आप ज़्यादा शिकायत नहीं कर सकते हो battery के अगर बात करते हैं 6000 image का बड़ा battery है यहाँ पर दिया है जियोनी की तरफ से, battery में भी अच्छा गाम किया गया है, 10 watt की charging को phone support करता है, 10 watt का charger आपको box के अंदर मिलेगा, battery module यहाँ पर आपको अच्छा दिया गया है micro USB आला port मिलता है अब भाई अगर जियोनी है और लावा है, इन कंपनी को अगर step up करना है भाई तो छोटी छोटी चीजों पर दियान देना पड़ेगा, micro USB के बाजा है अगर यहाँ पर आपको type C वाला port दे दिया जाता तो एक highlighting feature हो जाता भाई, कि type C port दिया गया है इस price point पर, मतलब छोटी छोटी चीजों को किया जा सकता है यहाँ पर आपको type C port नहीं मिलता है यहाँ पर आपको micro USB आला port दिया गया है 3.5 mm खड़ा दिया गया है इस phone में से guy up करेंगे तो फिर दुनिया कहां जाएगी 3.5 mm jack यहाँ पर आपको मिल जाता है fingerprint scanner आपको इस phone के अंदर नहीं मिलता है यह एक छोटा सा drawback है इस phone का physical fingerprint scanner नहीं मिलता है phase unlock option यहाँ पर आपको मिल जाता है अब वो तो भाई जब उपन हाथ में लेंगे तब पता पड़ेगा लेकिन android 10 के उपर आपको मिलने वाला है उसी के लब अगर बात करें dedicated microSD का slot यहाँ पर आपको मिल जाएगा मतलब आप memory card भुसर सकते हैं आपका जो study material है जो work from home work from home नी home work जो है वो आप करते हैं देखते हैं करते तो होंगे निया आप देखते ही होंगे तो उसको देख सकते हो भाई कोई दिक्कत नहीं आने वाली है 3 GB प्लस 32 GB वाला variant एक ही variant में लॉंच किया गया है 3 प्लस 32 वाले में और इसका price रखा गया है 6,999 रुपे अब भाई price point भी अच्छा है specifications भी अच्छे है लेकिन केवल एक चीज मेरे को नहीं जमी और उसके कारण इस phone को मैं कता ही recommend नहीं कर सकता भाई वो है इसका chipset और chipset ही दिक्कत है इस phone के अंदर बागी मेरे को कोई समस्या नहीं है इस phone से price point अच्छा है 7000 के price point पर 3GB plus 32GB वाला variant आपको मिल रहा है अच्छा camera मिल रहा है अच्छा display मिल रहा है बड़ी battery यहाँ पर आपको मिल रही है लेकिन chipset जो यहाँ पर दिया गया है 28 nanometer वाला chipset under performing chipset यहाँ पर लगाया गया भाई और केवल chipset केवल और केवल chipset के कारण इस phone को मैं recommend नहीं कर सकता हूँ इस phone की बजाए आप फिर ले सकते हो भाई Infinix का Smart 4 Plus 6000 image की battery वाँ भी मिलती है सेम price पर आता है 3GB plus 32GB वाला वहाँ पर आपको A25 का chipset मिलता है और साथी में वहाँ पर आपको fingerprint scanner पर मिल जाता है तो इसकी बजाए वो थोड़ा सा better option हो सकता है यहाँ पर अगर केवल G.O.N. इतना करें ति Mediatek का Helio G25 chipset अगर यह डाल देता ना भाई इस phone को मैं अपने recommendation की list में top पर रखता भाई क्योंकि काफी अच्छे specifications दिया है G.O.N. ने लेकिन केवल chipset के कारण मात खागया भाई आप मैं को comment करके अपनी opinion बता रहा भाई कि specifications को देखते हुए आपको क्या लगता है कैसा होने वाला यह phone comment करके मैं को जरूर से बता देना वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को like कर देना अपने दोस्तों के साथ share कर देना चैनल को subscribe नहीं किया है तो भाई चैनल को subscribe कर लेना बेल आइकन दबादेना और वाला option से लेट कर लेना ताकि मैरे वीडियो को notification पहुँचे है आपको तुरन से मैं मिलूँग आपसे एक लिए वीडियो में